Welcome to Pro Tips. Please like, share and subscribe.
मेरी दस की जो सीधा सौदा की टीम है आपकी स्क्रीन पर आएगी। पर आज शायद खुलते ही कोई ट्रेड लेना या मन बनाने का दिन नहीं है। हमें बहुत सारे क्यूज, लंबी छुट्टी के बाद ओपनिंग में बहुत सब कुछ डाइजेस्ट करना है। उसके बाद मार्केट्स के बिहेवियर को वॉच करिएगा, उसके बाद मन करे तो कोई स्पेसिफिक ट्रेड लीजिएगा अपने इन्वेस्टमेंट एडवाइजर से बात करके। पर ये जो खबरों के दम पर सारे स्टॉक्स हैं वो आपकी स्क्रीन पर। आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल हर पैरामीटर पे बाजार एक्सपेक्टेशन से बेहतर नंबर्स, इसीलिए इसको इन ग्रीन रखा है। इन्फोसिस का क्वार्टर परफॉर्मेंस एक तगड़ा disappointment, red. Likewise H D F C bank ने भी डिसअपॉइंट करा है, वैसे भी वीक चल रहा है ये स्टॉक। जुबिलेंट इंग्रीविया को ऑर्डर मिला है स्पेशलिटी केमिकल स्पेस में। राइट्स और पावर वर्क प्रोजेक्ट्स ने बैंगलोर मेट्रो का एक पार्सल का ऑर्डर विन करा है इनकी जे वी ने। विंडलास बायोटेक को G M P good manufacturing practices का सर्टिफिकेट मिला है साउथ अफ्रीकन रेगुलेटर से। Marathon next gen realty board meet में प्रमोटर्स नॉन प्रमोटर्स को प्रेफरेंशियल वारंट जारी करे जा रहे हैं करंट भाव से माइनर प्रीमियम में, कह लीजिए करंट भाव पर। kbc Global ने जो नासिक रियल्टी एक्सपो में पार्टिसिपेट करा, बहुत स्ट्रॉन्ग रिस्पॉन्स आता हुआ, बहुत तगड़ी इंक्वायरीज आती हुई। डेन नेटवर्क्स अच्छा क्यू फोर परफॉर्मेंस और खास तौर पे प्रॉफिटेबिलिटी का आंकड़ा क्यू ऑन क्यू साल दर साल एक बढ़िया ट्रैक्शन दिखा रहा है, सिर्फ इसीलिए हरे रंग में रखा है।
चलिए नजर डालते हैं टीम में, कई सारी खबरें हैं और उसी के आधार पर उनको चुना गया है। टाटा स्टील पहला स्टॉक, और इसमें तीन मई को बोर्ड बैठक है जिसमें ये कहा जा रहा है कि स्टॉक स्प्लिट पे भी विचार होगा और फैसला लिया जाएगा। टाटा पावर्स में जो है बड़े फाइनेंस जो फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं उन्होंने चार हज़ार करोड़ डालने का मन बनाया है इनकी सब्सिडरी में, तो वो एक इंटरेस्टिंग है, तो मुझे लगता है कि इसमें ध्यान देना चाहिए। कोल इंडिया इसलिए क्योंकि कोल की जो प्राइसेस हैं लगातार ऊपर जा रहे हैं और डिमांड रोबस्ट है ग्लोबली भी और इंडिया में भी, पावर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ रही गर्मी की वजह से, तो कोयले कीमतें बढ़ती जा रही हैं। इंडोरामा सिंथेटिक्स, सतलज टेक्सटाइल और वर्धमान टेक्सटाइल में इसलिए क्योंकि टेक्सटाइल कंपनियों की जो पी एल आई स्कीम है उसको मंजूरी मिली है और उसमें जो सड़सठ एप्लीकेशन लगाई गई थी उसमें इकसठ को मंजूरी मिली है, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। यहाँ पे कई सारे स्टॉक्स को बड़ा फायदा होगा, कंपनियां इसका फायदा उठाएंगी। मारुति ने अपनी कमेंट्री में कहा है कि वो किसी एक टेक्नोलॉजी पे फोकस नहीं करेंगे, हाइब्रिड मॉडल लाएंगे, फ्लेक्स फ्यूल लाएंगे, सी एन जी लाएंगे, ई वी लाएंगे, लेकिन ई वी के इंडिपेंडेंट तौर पे एक गाड़ी इनके लिए लाना बड़ा मुश्किल है लो कॉस्ट पे, तो दो हज़ार पच्चीस तक इंतजार करना पड़ेगा। मुझे लगता है कि ये शायद थोड़ा सा बाजार को निराश करने वाली खबर है। Persistent system, L and T Infotech और कोफोर्ज में नजर रखिएगा क्योंकि इन्फोसिस के जिस तरह से नतीजे आए, दो दिन में ए डी आर दस परसेंट गिरा है, उसका असर आपको दूसरी I T companies में जरूर देखने को मिलेगा, तो यहाँ पे थोड़ा सा एक प्रेशर रह सकता है।
तो दोनों टीमें सीधा सौदा की आपके सामने रखी गई, दस दस स्टॉक्स में थे। राजेश सातपुते जी, कुछ पसंद आ रहा दोनों टीम से में से आपको?
नीरज जी देखिए, जो ओवरऑल आप आज का अगर सेटअप देखें, बाजार का ही सेटअप, तो जो फोकस पूरा जो होना चाहिए मेरे हिसाब से एटलीस्ट इनिशियल में वो तो मिड कैप पे आएगा, जहाँ पे non F and O counters पे फोकस होगा, जहाँ पे ट्रेंड जो है वो पॉजिटिव है, वहाँ पे आपको क्लैरिटी मिलती है, तो जहाँ पे बाय ऑन डिप्स भी हो रहा है। तो मुझे लगता है मैं अगर आपकी टीम से भी शुरुआत करूंगा या आशीष जी की टीम से चलो शुरुआत करता हूँ, तो मुझे दो एक चीज यहाँ पे जो सामने आ रही है वो है रियलिटी सेक्टर, जो फोकस आशीष जी ने रखा है और आपने जो टेक्सटाइल सेक्टर पे रखा है। तो मैं purely non F and O और मिड कैप पे फोकस कर रहा हूँ यहाँ पे। तो अगर आशीष जी की टीम में शुरुआत करूंगा तो दो काउंटर्स मुझे अच्छे लगते हैं रियलिटी में। एक तो मैराथन नेक्स्ट जनरेशन एक सौ तैंतीस के आसपास का क्लोज है, एक सौ पचास का टारगेट है। और एक दूसरा काउंटर है जो आशीष आशीष जी ने पहले भी एक बार कवर किया था, kbc Global. देखिए छोटा टिकट साइज है, वोलेटाइल मार्केट में ज्यादा तकलीफ नहीं होती और इसका एक टारगेट हमारा पेंडिंग है साढ़े तेरह चौदह रुपए का और ग्यारह रुपए के आसपास का kbc Global का कल का यानी लास्ट सेशन का क्लोज है। तो यहाँ पे रिस्क ज्यादा नहीं है, एक आध रुपए का रिस्क है। तो kbc Global जो पहले भी एक बार बात हुई थी वो एक बेटर है, और मैराथन नेक्स्ट जेन। और नीरज जी देखिए आपकी टीम में जैसे कि आपने टेक्सटाइल पे फोकस किया था, तो यहाँ पे इंडोरामा, देखिए इंडोरामा सिंथेटिक्स मेरे हिसाब से जिस तरह से यहाँ पे पैटर्न पैन आउट हो रहा है, वो पैटर्न देख के लगता है कि आज जो भी डिप मिलेगा वो एक बाइंग अपॉर्चुनिटी की तरह यूज होगा। टेक्सटाइल सेक्टर क्योंकि एक अलग ही चाल चलता है, अठहत्तर उन्यासी के आसपास का क्लोज है, पचहत्तर का स्टॉप लॉस होगा और इसका टारगेट जो है वो पचासी टू अठासी है। सो आपकी टीम में रहेगा इंडोरामा सिंथेटिक्स और आशीष जी की टीम में K B C global and Marathon next gen.
Okay, तो मिड कैप से रखिएगा फोकस भाई आज के ट्रेडिंग सेशन पर, कॉशियस रहिएगा स्पेस से या पूरे बाजार से। वैसे आ, जो प्री ओपन सेटल हो रहा है, मैं एक मिनट आता हूं उस पर। मैं सारे एक्सपर्ट्स की जो टॉप ट्रेड्स है पहले वो स्क्रीन पे दिखा देता हूं। सिर्फ स्टॉक्स के नाम मेंशन कर रहा हूं। ओ एन जी सी एक बाय कॉल, डी एल एफ।